नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Crescent education classes में। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं सभी लोग स्वस्थ होंगे और अच्छी प्रिपरेशन दोस्तों आपकी चल रही होगी। हमारी भी दोस्तों विशेष सीरीज चल रही है उत्तराखंड एलटी के फर्स्ट पार्ट की। दोस्तों हम आपको प्रिपरेशन करवा रहे हैं एकेडमिक एप्टीट्यूड की। हम आपको लगातार क्लासेस प्रोवाइड करवा रहे हैं रेगुलर इंटरवल पे, और इस समय दोस्तों हम पढ़ रहे हैं shekchik vicharak और उनकी शैक्षणिक अवधारणाओं के बारे में। आज हम एक और shekchik vicharak के बारे में जानेंगे दोस्तों, जिनका नाम है सावित्रीबाई फुले। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे shekchik vicharak और उनकी शैक्षणिक अवधारणाओं में सावित्रीबाई फुले के बारे में। सबसे पहले जानेंगे सावित्रीबाई फुले आखिरकार कौन है। दोस्तों देश की पहली महिला शिक्षिका और समाज सुधारक होने का दोस्तों इनको गौरव प्राप्त है। आज इन्हीं के कारण में हमारे देश में महिलाएं बिना किसी रोक टोक के शिक्षा प्राप्त कर सकती हैं, उनको शिक्षा का अधिकार मिला है। तो इसका पूरा का पूरा श्रेय सावित्रीबाई फुले को ही जाता है। दलितों की शिक्षा में भी दोस्तों इन्होंने अपने पति के संग मिलकर, जिनका नाम है ज्योतिराव फुले, बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दोस्तों किया है। इसलिए दोस्तों ये काफी इंपॉर्टेंट है और इनके बारे में जानना दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। सबसे पहले हम जानेंगे इनकी जीवनी के बारे में। सबसे पहले इनका जन्म 3 जनवरी 1831 को हुआ था महाराष्ट्र के सतारा जिले के नायगांव में, और इनके पिताजी का नाम था खंडोजी नेवेसे और माता का नाम था लक्ष्मी। देखिए महाराष्ट्र के सतारा जिले की उस समय पे हालत काफी खराब थी। मैं बात कर रहा हूं दलितों की और महिलाओं की। दलितों को बिल्कुल भी शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार नहीं था और महिलाओं के लिए शिक्षा को बुरा माना जाता था। लेकिन उस समय पर सावित्रीबाई फुले ने समाज के उन नियमों का विरोध किया और इस विरोध को अपना शिक्षा लेकर प्रदर्शित किया। देखिए सावित्रीबाई फुले ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं थी, मात्र 9 साल की उम्र में 1840 में इनकी शादी करा दी गई 13 वर्ष के एक्टिविस्ट और समाज सुधारक ज्योतिराव फुले से। ज्योतिराव फुले, जिनको ज्योतिबा फुले के नाम से भी दोस्तों जाना जाता है, ये अपने आप में ही दोस्तों एक महान शिक्षक थे, विचारक थे, दार्शनिक थे, लेखक थे, क्रांतिकारी थे दोस्तों उस समय पर, ठीक है ना। तो इन दोनों ने मिलकर, जब ये आपस में दोनों मिले तो इन दोनों ने मिलकर दोस्तों अतुलनीय कार्य किए हैं, ठीक। तो सबसे पहले इन्होंने अपने पति से ही प्राइमरी एजुकेशन प्राप्त करी। देखिए उस समय पर जो ज्योतिराव फुले हैं वो खुद चाहते थे कि महिलाओं के को शिक्षिक शिक्षक मतलब शिक्षा मिले। इसके अलावा दलितों का भी दोस्तों उत्थान करना चाहते थे, उनको शिक्षा के लिए भी वो प्रयास करना चाहते थे। तो इसमें इनको इनकी जो वाइफ है जिनका नाम है सावित्रीबाई फुले, इनका पूरा पूरा सहयोग मिला। देखिए उस समय पर समाज इस तरह का था कि जब ज्योतिराव फुले और या फिर अन्य महिलाएं दोस्तों जब स्कूल जाया करती थी तो वहां पर क्या होता था कि लोग उन पर पत्थर और गोबर फेंका करते थे, कीचड़ फेंका करते थे। लेकिन फिर भी ये लोग स्कूल गए और उन्होंने अपनी शिक्षा को प्राप्त किया।
तो यहाँ पर थोड़ा सा आपने चीजों के बारे में जानना है। इसके अलावा ये कवित्री भी थी, आधुनिक मराठी काव्य के रूप में भी दोस्तों ये काफी प्रख्यात रही। ठीक, भारत की पहली महिला शिक्षिका और प्रधानाध्यापिका होने का इनको गौरव प्राप्त है। निधन 10 मार्च अठारह सौ सत्तानवे को दोस्तों इनका प्लेग के कारण निधन हो गया था। उस समय पर दोस्तों समाज सेवी तो थी ये, उस समय पर प्लेग काफी फैला हुआ था, ये प्लेग के मरीजों की समाज सेवा कर रही थी और लेकिन एक मरीज से इनको प्लेग का रोग से ग्रसित हो गई, फैल गया और फिर इनकी ही खुद डेथ हो गई। तो सावित्रीबाई फुले का दोस्तों ये है जीवनी शॉर्ट में, जिसको आपने समझना है। अब बात करेंगे कि भैया शिक्षा में इनका क्या योगदान रहा है, क्योंकि यही सबसे इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला जो मैंने आपको बताया कि लड़कियों की शिक्षा पर सामाजिक पाबंदी के समय पर शिक्षा पर इन्होंने जोर दिया। उस समय पर भाई लड़कियों की शिक्षा पर बिल्कुल समाज पाबंदी लगाना चाहता था, लेकिन फिर भी इन्होंने पैरवी करी कि लड़कियों को शिक्षा प्राप्त करने का पूरा अधिकार है। इसके अलावा 1 जनवरी 1848 को पुणे के भिड़ेवाड़ा में लड़कियों के लिए भारत का प्रथम विद्यालय की दोस्तों इन्होंने स्थापना करी अपने पति के संग, ज्योतिबा फुले के संग, ठीक है ना। इसके बाद शिक्षा और साक्षरता के क्षेत्र में महिलाओं और अछूतों के उत्थान के लिए दोस्तों इन्होंने सराहनीय कार्य किए। तो work for the upliftment of women and untouchable in the field of education and literacy. तो ये अपने कुछ फैक्ट्स दोस्तों बिल्कुल अच्छे से याद रखने हैं। इसके बाद पुरुषों और महिलाओं के बीच समानता और सामाजिक न्याय के लिए आंदोलन का निर्माण करने हेतु आवेगपूर्ण इन्होंने संघर्ष किए। A passionate struggle to build a movement for equality and social justice between man and women. क्योंकि देखिए ज्योतिबा जो राव फुले हैं उन दोनों का ही दोस्तों उस समय पर मानना था, ज्योतिबा फुले हैं उनकी महिला, उनकी जो पत्नी है, दोनों का दोस्तों उस समय पर मानना था कि भाई जो शिक्षा है, शिक्षा के माध्यम से ही महिलाएं और जो दबे कुचे कुचले वर्ग के लोग हैं वो सशक्त बन सकते हैं और समाज के जो अन्य वर्ग हैं उनके बीच में दोस्तों जो, जो डिफरेंसेस है ना वो अपने आप ही कम हो जाएंगे। ठीक, तो इसलिए दोस्तों इन्होंने उस समय पर शिक्षा पे ज़्यादा जोर दिया, चाहे वो दलितों की शिक्षा हो चाहे महिलाओं की शिक्षा हो। इसके अलावा देश के पहले किसान स्कूल की स्थापना का श्रेय भी इनको ही जाता है। अठारह सौ बावन में इन्होंने दलित बालिकाओं के लिए अलग विद्यालय भी स्टार्ट किया। तो ये आपने कुछ फैक्ट्स है जो कि याद रखने हैं। इसके अलावा दोनों ने मिलकर अठारह सौ चौवन पचपन में भारत में साक्षरता मिशन की शुरुआत करी। ये भी दोस्तों एक आपका एक इंपॉर्टेंट है। Together they started the literacy mission in India in year in the year 1854 to 55। इसके अलावा दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट है सत्य शोधन समाज या सत्य शोधक समाज की दोस्तों इन्होंने शुरुआत करी थी। उस समय पर दोस्तों जो सत्य शोधक समाज था वो दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट था। उस समय की तत्कालीन दहेज प्रथा का दोस्तों इन्होंने काफी विरोध किया, ठीक है ना। जिस सत्य शोधक समाज का मतलब है सत्य की तलाश के लिए समाज, इन्होंने उस समय शुरुआत इसकी की थी। और ये दोस्तों इन्होंने एक तरह से सत्य शोधक विवाह प्रथा की दोस्तों इन्होंने शुरुआत करी थी, जिसमें कोई भी दहेज नहीं लिया जाता था। इसके बाद इन्होंने एक वर्ष में ही अपने हस्बैंड के संग मिलकर पांच नए विद्यालय की दोस्तों स्थापना करी। तो आप देख सकते हैं कि इन्होंने कितना अतुलनीय योगदान दिया है। इसके अलावा जो सत्य शोधक समाज है दोस्तों, ये एक तरह से आप ये भी कह सकते हैं कि चैरिटी का भी दोस्तों ये काम करते थे। और इस समाज में ही जब दोस्तों अट्ठारह सौ छिहत्तर और अट्ठारह सौ नवासी में दोस्तों उस समय पर अकाल पड़ा था, तो इन्होंने अन्न सत्र दोस्तों चलाया था और उस समय पर दोस्तों इन्होंने 2000 से अधिक जो लोग हैं उनको खाना खिलाने का व्यवस्था करी थी। तो 2000 से अधिक उस समय पर आश्रम में बच्चे रहते थे, उनको भी खाना खिलाने की व्यवस्था इनके द्वारा दोस्तों की गई थी। इसके बाद वर्ष 2014 में इनके सम्मान में पुणे विश्वविद्यालय का नाम बदलकर सावित्रीबाई फुले कर दिया गया था। और ये इनका दोस्तों फेमस कथन है, अब बिल्कुल भी खाली मत बैठो, जाओ शिक्षा प्राप्त करो। Now don't sit idle at all, go and get education. So ये इनका दोस्तों है कंट्रीब्यूशन इन एजुकेशन। इसके अलावा थोड़ा जो इनके लेखन कार्य उसके बारे में जानते हैं। देखिए, मैंने पहले बोला इनकी जितनी भी कृतियां थी वो सारी मराठी में थी, तो मराठी काव्य के अग्रदूत ये मानी जाती हैं। कविता के रूप में इन्होंने दो प्रमुख पुस्तकें लिखी हैं जिनको आपको थोड़ा याद रखना है। एक है काव्य फुले जो कि अठारह सौ चौवन में आई थी। इसके अलावा एक थी बावन काशी सुबोध रत्नाकर जो कि अठारह सौ बयानवे में आई थी। तो ये दोस्तों दो प्रमुख पुस्तकें हैं जिनको आप बिल्कुल अच्छे से याद रखेंगे। तो कुल मिला के आप देख सकते हैं कि जो सावित्रीबाई फुले हैं उन्होंने किन किन एरिया में दोस्तों अपना कंट्रीब्यूशन दिया है। सबसे पहले महिला शिक्षिका, उसके अलावा जो दलित महिलाएं हैं उनको शिक्षित करना है, छुआछूत को मिटाना है, दलितों का उत्थान करना है, और इसके अलावा जो दहेज प्रथा है उसका विरोध, विधवा विवाह है उसको करना कराना स्टार्ट करना है। तो कई सारे दोस्तों इन्होंने अतुलनीय दोस्तों यहाँ पर कार्य किए हैं। इनकी ज़्यादातर दोस्तों जो कविताएं थी वो मराठी में थी, परंतु जो मराठी में जो कविताएं हैं जो भी इन्होंने लिखी हैं वो सारी की सारी दोस्तों आपकी क्या है, नारीवाद, मानवतावाद, ठीक है, भाईचारावाद, इन सब पर दोस्तों आधारित थी। तो आप इनको आधुनिक नारीवाद का अग्रदूत भी कह सकते हैं। और क्योंकि प्रथम भारतीय महिला शिक्षिका होने का इनको गौरव प्राप्त है, इनसे दोस्तों आज के समय पर प्रेरणा लेने की आवश्यकता है। तो ये थे दोस्तों आपके सावित्रीबाई फुले की शैक्षिक अवधारणाएं और उनके शैक्षिक विचार। I hope कि दोस्तों आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.